फोड़ के निकल लेता है कि सब कालाबाजारी आप लोग करते हैं, चोरी बेईमानी आप लोग करते हैं और आप लोग जमा कर लेते हैं, स्टॉक कर लेते हैं, बाद में जनता से लूटपाट करते हैं। सारा मटकी आपकी सर फोड़ी जाती है।
वही ग्राउंड लेवल पे जब आकर के आप देखेंगे तो किस लेवल का आदमी प्याज को भंडारण करके किस लेवल को आदमी उसको बेच रहा है, ये आपको मार्केट में पता ही नहीं है। और सरकार को इसके बारे में पूरा ज्ञान है कि कहां से कैसा क्या हो रहा है, लेकिन कम से कम सरकार को इस बात पर ध्यान देना चाहिए कि इसके भंडारण की व्यवस्था, जैसे मान लीजिए कि गेहूं है और ये चीजें अनाज है उसको भंडारण किया जाता है, तो मुझे लगता है कि प्याज पे भी ध्यान देना चाहिए।
व्यापारी या जमाखोर इसके लिए जिम्मेदार नहीं है?
व्यापारी को आप अगर जमा जमाखोर और या फिर कहेंगे तो व्यापारी फिर business करना छोड़ देगा अपना।
ओके, तो क्या business इसलिए करेंगे कि दस का माल सौ में बेचें?
नहीं, ऐसा तो नहीं है, लेकिन ये मान के चलिए कि जो माल महंगा लेकर के आ रहा है तो ये मान के चलिए जहां से प्याज पैदा हुई और पैदा होने से लेकर के
नहीं तो आप लोग संगठित हो तो कुछ भी करोगे, और आलोक वर्मा संगठित नहीं है तो ये दस रुपया में बेचेंगे अपनी प्याज।
नहीं, ऐसा नहीं है। संगठन तो संगठन संगठन होने का मतलब ये नहीं कि हम महंगी बेचें, लेकिन ये मान के चलिए कि जो चीज महंगी बिकने लगी है मार्केट में, जिसकी कमी है मार्केट में, तो जाहिर सी बात डिमांड एंड सप्लाई वाली बात है।
अच्छा, हमारे बीरेन जी भी आ गए, वो प्याज के बड़े दीवाने हैं, प्याज के बड़े मुरीद हैं और आजकल उदास रहते हैं, थोड़ा प्याज का कम इस्तेमाल कर रहे हैं। भाई बीरेन जी, ये प्याज का क्या चक्कर है, इतना महंगी क्यों हो रही है? और आप जब जाते हैं सब्जी वगैरह खरीदने तो क्या आपकी प्रतिक्रिया होती है?
अभी प्याज हमको तो सब्जी वाला कहता है कि सौ रुपया हम दे देंगे आपको, बाकी को एक सौ दस में दे रहे हैं।
आपको?
हाँ, जो हमारा परिचित सब्जी वाला है।
तो मैं लोगों से कहूंगा भाई बीरेन जी के साथ जाया करिए सब्जी खरीदने, कंसेशन मिलेगा।
लेकिन लेकिन जो सबसे बड़ी बात है ब्रजेश जी कि अटल जी के ज़माने में सौ रुपया प्याज बिकी थी, लेकिन इस बार वो भी रिकॉर्ड टूट गया।
हाँ। हम्म।
मोदी जी की सरकार में नया रिकॉर्ड बना एक सौ दस रुपये तक का। अब ये रिकॉर्ड शायद ही कोई सरकार तोड़ पाए, तो एक
हम्म।
मैसूर में डेढ़ सौ।
बढ़िया रिकॉर्ड बनाया। अब पहले इन्होंने क्या किया कि कर्मचारी कल्याण निगम, उद्यान विभाग, तमाम लोग लगाए भाई सस्ती प्याज बेचो, वो भी नहीं बेच रही है। किसान को प्याज का पूरा दाम नहीं मिल रहा है। और सबसे ज़्यादा परेशानी रोटी और प्याज खाने वालों को भी है और शराब पीने वालों को भी परेशानी है, क्योंकि ये दाल मोट और नमक और प्याज का कॉम्बिनेशन सबसे बेस्ट माना जाता है शराब में।
हम्म। अब क्या बात कर रहे हैं?
ये क्या जब कुछ नहीं है किसी के पास तो आदमी सस्ते में काम चलाएगा। प्याजें महंगी हो गई, अब नमक चाट के कितना काम चलाएगा।
प्याज की जगह मूली इस्तेमाल की जा रही है।
हैं?
हाँ, मैं प्याज की जगह भूजा में मूली देता है, भूजा वाला ठेला वाला।
अच्छी बात बोली।
अच्छा,
हाँ, वो मूली शाम को आप खा लो, बीमार पड़ जाओगे, ये तो और रोग फैलेगा। देखिए, इस देश में,
बड़ी दुविधा है भाई।
इस देश में सरकारें इसलिए नहीं है कि वो खाली बड़ा बड़ा प्रोजेक्ट लगाएं, बड़े बड़े फैक्ट्री करें,
हाँ। अच्छा, नीलेश सोनकर बड़े चालू हैं, इन्हें पता सब है कि क्या इस्तेमाल हो रहा है प्याज की जगह।
अस्पताल खोलें। सरकारें इसलिए भी हैं कि महंगाई पे कंट्रोल करें, उसके लिए अपने केंद्र खोलें, सस्ता सामान बिकवाएं।
हम्म। हम्म।
लेकिन दुर्भाग्य यह है, हालत यह है ब्रजेश जी कि अगर आप किसी मोहल्ले में चले जाइए, चाहे जितना सन्नाटा हो दोपहर में या रात में, अगर कोई जोर से आवाज लगाए दे पांच रुपया किलो प्याज ले लो, पूरा मोहल्ला बाहर आ जाएगा।
<laughs>
प्याज का ये क्रेज है इन दिनों।
नहीं, अभी पता है आपको क्या हुआ कि नासिक से 40 टन प्याज चली एक ट्रक में, हाँ?
हाँ, प्याज चोरी हो गया,
और यूपी की सीमा में कहीं घुसी या मध्य प्रदेश में कहीं तमंचा लगा के लूट ली गई, पूरी प्याज लूट,
गायब ही हो गया।
बिल्कुल ठीक कह रहे हैं।
हैं? एफआईआर हुई उसकी, और गोरखपुर आ रही थी वो प्याज।
लेकिन देखिए, इस देश में चोर और नेता ये दो समझते थे कि यही सबसे ज्यादा गिरे हुए हैं, लेकिन जब प्याज के दाम गिरते हैं जिस तरह से उठ रहे हैं उससे ज्यादा गिर गए हैं। यहाँ पर कुल मिला के जब खाने पीने की चीजें महंगी होंगी तो हर तरफ उसका असर होगा। मुर्गा, मीट, बकरा, मछली सब खाना परेशानी कारण बन गया है। सब में प्याज लगती है, मुर्गा दो प्याजा
अब आपकी चिंता तो कुछ और ही है, हम लोग यहाँ कुछ और चिंता प्रकट कर रहे थे। <laughs> इनको नॉन वेज में प्याज कम डालना पड़ा है, इनकी चिंता ये है।
नहीं, प्याज जितने लोग बैठे हैं होता है।
हाँ, नहीं नहीं, बोलिए बोलिए।
देखिए, एक बार एक महिला ने अपने पति से पूछा कि कहाँ जा रहे हो, तो पति ने कहा कि मरने जा रहे हैं।
हम्म।
तो महिला ने कहा अच्छा ठीक है जा रहे हो तो थैली लेकर जाओ। तो उसने कहा कि वो किस लिए? तो बोले कि अगर इरादा बदल जाए तो लौटते वक्त बाजार से किलो प्याज ले आना। यह स्थिति है ब्रजेश जी, लोगों को मरने के बजाय प्याज की ज्यादा फिक्र है हमारे समाज में।
हाँ। हाँ।
चलिए दो लाइनें कहो, हमारे यहाँ कहा जाता था कि तब तक कमाओ जब तक महंगी चीजें सस्ती ना लगने लगे।
हम्म।
अब कितना कोई कमाएगा, हर किचन का बोझ भारी है। चार पांच दिन से तो हम ही प्याज नहीं खरीदे हैं।
अच्छा, जबकि आपको कंसेशन वाली मिलती है।
हाँ, आवाज आज अवॉइड करते करते आज ले जाना पड़ेगा।
हम्म।
देखिए जिस चेहरे को जिन
तो नॉनवेज में आप डालते हैं प्याज या कैसे, मतलब वेजिटेबल में?
प्याज का तो देखिए हर जगह यूज है, सब्जी में, दाल में, नॉन वेज में, वेज में, हर तरह के खाने में।
हाँ।
अब कोई लहसुन प्याज ना खाने वाला विशेष ब्राह्मण हो तो बात अलग है, बाकी सब हिंदुस्तान प्याज खाता है।
अच्छा ठीक, अच्छा ठीक है, आप ठीक है अपनी बात हाँ कंक्लूड करें।
देखिए जो सच्चाई है
हम्म।
कि घर फूटे गलियारे निकले, आंगन गायब हो गया, शासन और प्रशासन से अनुशासन गायब हो गया, और त्योहारों का गला दबाया बदसूरत महंगाई ने, आंख मिचोली हंसी ठिठोली, छीना है सब तन्हाई ने।
तो महंगाई ने सब छीन लिया है।
ऑल राइट बीरेन जी, बहुत बहुत जी।
ब्रजेश जी चार लाइन और सुन लीजिए कि ऐसी महंगाई है कि चेहरा भी बेच के अपना खा गया कोई, अब वो अरमान है ना वो सपने, और सबका कबूतर उड़ा गया है कोई।
हाँ ठीक है, सुनाइए सुनाइए। बहुत बहुत शुक्रिया बीरेन जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत।
प्याज की कीमतें आसमान छू रही हैं। पहली बार ऐसा हुआ है कि भारत में सौ रुपए से ज़्यादा की कीमत की प्रति किलो प्याज वो भी UttarPradesh में बिक रही है। तमाम जगहों पर प्याज की कीमतें बढ़ी हैं। सरकार के पास कोई पॉलिसी नहीं है, कोई भी ऐसा प्रोसेस नहीं है, कोई भी ऐसी व्यवस्था नहीं है कि वो प्याज की कीमतों को नियंत्रित करें। और भारत में कोई पहली बार नहीं हो रहा है, कई बार सरकारों के समक्ष इस तरह की चुनौतियाँ आई, सरकारें बनती और बिगड़ जाती हैं सिर्फ प्याज पर। शायद ये सरकार को एहसास इस बात का नहीं है। बहनों भाइयों, एक छोटा सा ब्रेक लेंगे और तुरंत वापस आएंगे, तो आप प्याज के आंसू जो रो रहे हैं इस पर चर्चा करेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद।